नमस्कार दोस्तों, NK monitor चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, चाहे जान चली जाए लेकिन बुधवार के दिन कभी भूल कर भी ये तीन काम मत करना, क्योंकि इससे बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बुधवार के दिन भगवान गणेश की पूजा और बुध ग्रह की शांति के लिए उपाय किए जाते हैं। कहते हैं बुधवार के दिन उपाय करने से सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। दोस्तों, बुधवार के स्वामी बुध ग्रह हैं और बुध ग्रह को बुद्धि, विवेक, संचार और वाणी का कारक माना जाता है। कहा जाता है बुधवार के दिन कुछ विशेष कार्यों को नहीं किया जाता। ऐसा करने से व्यक्ति की मुश्किलें और दिक्कतें बढ़ जाती हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर ऐसे वो कौन से काम हैं जिन्हें बुधवार के दिन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। नंबर एक, किसी से लेन देन ना करें। दोस्तों, कहते हैं बुधवार को उधार लेन देन नहीं करना चाहिए। माना जाता है ऐसा करने से आर्थिक मामलों में सफलता नहीं मिलती। मान्यता यह है कि बुधवार के दिन पैसों का लेन देन करने से आपको आर्थिक नुकसान होता है, इसलिए बुधवार के दिन कर्ज लेने से बचना चाहिए। नंबर दो, कड़वे वचन ना कहें। दोस्तों, बुध ग्रह को वाणी और संवाद का कारक माना जाता है। बुधवार के दिन कड़वे बोल बोलने से बचना चाहिए। कहते हैं इस दिन मधुर वाणी और प्रेम से बात करने से जीवन की आर्थिक परेशानियां दूर हो जाती हैं, साथ ही घर में सुख समृद्धि आती है। नंबर तीन, काले वस्त्र ना पहने। दोस्तों, बुधवार के दिन वैवाहिक जीवन को सुखी और पति की लंबी आयु के लिए महिलाओं को काले वस्त्र नहीं पहनने चाहिए। इसके साथ ही शादीशुदा महिलाओं को काले रंग के आभूषण भी नहीं पहनने चाहिए। दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक। हम आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे एक ऐसी ही इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।